मोगरा एक गर्म जलवायु का पौधा है। भले ही गर्मियाँ ज़्यादा पड़ रही हैं, लेकिन इससे मोगरे के पौधे को बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं होता है, क्योंकि मोगरा गर्मी का ही पौधा है और तेज़ धूप और तेज़ गर्मी में ही अच्छी फ्लावरिंग कर पाता है। इसके बावजूद भी आपके मोगरे के पौधे की पत्तियाँ पीली हो रही हैं या कई लोग लिख रहे हैं कि कलियाँ पीली होकर सूख रही हैं या पौधा मरने लगा है। तो मरते हुए पौधे में किस तरीके से जान डाल सकते हैं, आज के वीडियो में मैं यही बताने वाली हूँ कि अपने मरते हुए मोगरा के पौधे को आप बचा सकते हैं। देखिए, ये भी मेरे एक मोगरा का पौधा है जो सूख गया था, ऑलमोस्ट सूखने लगा था, लेकिन क्योंकि ये गर्मी का फेवरेबल टाइम होता है मोगरा के लिए, तो इसे बहुत आसानी से रिवाइव किया जा सकता है, जिंदा किया जा सकता है। तो इसके लिए पहली टिप ये है कि यदि आपके भी मोगरे का पौधा सूख रहा है तो उसे आप कट ना करें। कई बार मैंने देखा है कि एक तो पौधा सूख रहा है, ऊपर से हम पत्तियों को कट कर देते हैं, डंडे को कट कर देते हैं, स्टेम को कट कर देते हैं, तो उससे क्या होता है कि पौधा अचानक शॉक में चला जाता है। ये मेरा एक्सपीरियंस है, हो सकता है आपका एक्सपीरियंस कुछ अलग हो, लेकिन मैंने कई सालों के अनुभव में ये देखा है कि पौधा मर रहा है तो उसकी पत्तियों को हटाएं ना, क्योंकि पत्तियां पुरानी होंगी और सूख कर गिरेंगी, ये बहुत ही नेचुरल फेनोमेना है। तो यदि पत्तियां होंगी ही नहीं तो पौधा जिंदा कैसे रहेगा, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया कैसे करेगा। तो बेहतर है कि पौधा यदि सूख रहा है तो उसे वैसे ही छोड़ दीजिए, मोगरे को खासकर, और सॉइल को आप स्ट्रॉन्ग बनाइए। यदि सॉइल में आप खाद देते रहेंगे तो रूट्स के थ्रू पौधे को जिंदा किया जा सकता है। तो मोगरे के पौधे के लिए आपको सबसे पहले जो है करना है, शेड में रख देना। पहली चीज़, पत्तियों को कट नहीं करना। सेकंड थिंग ये है कि इसे शेड में रखना है। और थर्ड बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि जो पौधा सूख रहा है कभी भी उसकी सॉइल बहुत ड्राई नहीं होनी चाहिए। यदि बहुत ड्राई होकर के सॉइल फटने लगेगी तो फिर पौधे पर इसका असर पड़ेगा। वैसे भी फूलों वाले पौधे और ख़ासकर जो गुच्छों में फूल देने वाले पौधे होते हैं, उनकी सॉइल कुछ इस तरीके की वेलरन बनाइए कि ताकि पौधे में नमी हमेशा बनी रहे। मोगरे का पौधा पूरे दिन के सनलाइट में रहता है, यानी कि इसकी जो सॉइल है वो बहुत जल्दी जल्दी सूख जाती है। तो इसके लिए ज़रूरी चीज़ ये होगा कि सॉइल को बहुत ही ज़्यादा रिच बनाना होगा और कुछ इस तरीके से बनाइए कि जो पानी है वो जल्दी उड़े ना आपके पौधे से। देखिए, मेरे ये एक मोगरे का पौधा है, इसमें तीसरी बार फ्लावरिंग हो रही है, यानी फरवरी मार्च से ही ये पौधा फ्लावरिंग कर रहा है। लेकिन एक इसमें प्रॉब्लम हो रही है जो आप लोगों के पौधे में भी हो रही होगी कि फूलों की संख्या कम है। ये जो पौधा आप देख रहे हैं ये वो पौधा है जो शुरू में आपको दिखाया, अब इसे मैंने कट कर दिया है। मैं ये बार-बार क्यों बता रही हूँ कि जो मोगरे का पौधा होता है वो कटिंग के थ्रू ही आगे बढ़ता है। तो कटिंग आप पूरे साल में कभी भी करेंगे और हर फ्लावरिंग के बाद सॉफ्ट प्रूनिंग बहुत ज़रूरी होगी। सॉफ्ट प्रूनिंग में क्या होता है, पौधे को शेप नहीं देते हैं, सिर्फ ऊपर के स्टेम को एक एक इंच कट कर देते हैं, यानी कि टॉप को प्रून करते हैं, जिससे कि पौधा स्वस्थ रहता है, नई कलियों को निकालता है।
मोगरे की जो मिट्टी है वो ऐसी कभी नहीं होनी चाहिए, इतनी ड्राई मिट्टी में मोगरा कभी भी अच्छे से ग्रो नहीं होता है। मिट्टी इस तरीके की होनी चाहिए, ये जो आप देख रहे हैं जितनी मॉइस्ट है, ये कीचड़ सी नहीं है, वेल ड्रेन सॉइल है और इसमें पानी भी आप देख रहे हैं हाथों में नहीं लग रहा, लेकिन सॉइल में मॉइस्चर मेंटेन है। तो इस बात को आप बहुत अच्छे से समझ लीजिए, खासकर जो न्यू गार्डनर हैं जिन्होंने अभी अभी गार्डनिंग शुरू की है, उनको इन बातों का जानना ज़रूरी है। चलिए अब सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक पर आते हैं और वो है खाद। देखिए ये पाँच लीटर की बाल्टी है, मैंने इसमें ढाई लीटर करीब पानी लिया है और दो चम्मच मैं लूँगी यूज्ड टी लीफ। घर में चाय बनाने के बाद जिस चाय पत्ती को छानने के बाद हम फेंक देते हैं, उन्हें आप फेंकें ना, उन्हें अच्छे से आप वॉश कर लीजिए, सुखा लीजिए। आप चाहें तो पाउडर बनाकर स्टोर करके रख सकते हैं। बहुत ही बढ़िया एक ऑर्गेनिक खाद होगा आपके सभी पौधों के लिए। दो चम्मच ले लिया। अब ये जो हो जो चीज़ है, लास्ट टाइम सभी लोग पूछ रहे थे कि ये क्या है, काउडंग केक है ये। ये गोबर के उपले हैं या कंडे या जिस नाम से भी आप जानते हैं, ये आप पानी में भिगो कर रखेंगे, टुकड़े भी कर सकते हैं। ये हाफ है इसलिए मैं ऐसे ही डाल दे रही हूँ। ये यदि नहीं मिलता है तो आप सड़े हुए गोबर की खाद, सड़े हुए इसलिए कहना ज़रूरी है क्योंकि फ्रेश गोबर की खाद नहीं लेनी है, कम से कम छः महीने साल भर पुरानी होनी चाहिए, नर्सरी पर आसानी से मिल जाएगा। वो दो चम्मच ले लेंगे, या फिर ये उपले कंडे टेन रुपीज़ के नर्सरी पर मिलेंगे, जो लोग गांव के नियर बाई रहते हैं उन्हें तो अच्छे से पता होगा। अब इसमें आप डालेंगे वर्मी कंपोस्ट दो चम्मच। वर्मी कंपोस्ट एक बेसिक खाद होता है जो आपके सभी पौधों के लिए बहुत ही बढ़िया खाद है। अच्छा, ये यदि बनाने का टाइम नहीं है आपके पास तो मैं एक रेडीमेड भी या यूँ कह सकते हैं कि एक ऐसा खाद बता देती हूँ जो इंस्टेंटली आप बना करके दे सकते हैं। इसे डाल दिया। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है कैल्शियम। आपके पौधे के लिए, खासकर मोगरा के लिए कैल्शियम बहुत ज़रूरी है। तो आप आधा चम्मच चूना डालेंगे। ये वो चूना है जो पान के दुकान पर मिलता है, जो पान के साथ चूना देते हैं, ये वो चूना है। तो आप आधा चम्मच चूना भी इसमें ज़रूर मिला लीजिए। चूने की मात्रा ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। मैं अपने तीन गमले के लिए ये बना रही हूँ। ये कुछ इस तरीके से देखिए, टेबल स्पून में भी हाफ लिया है मैंने। अब मान लीजिए कि आपके पास ये चीज़ें नहीं हैं और आप इंस्टेंट खाद बनाना चाहते हैं, तो आप क्या करेंगे, आप calcium nitrate की गोलियां ले लेंगे। कहाँ से ख़रीदना है लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप देख सकते हैं। और या आपके पास पहले से है तो वेल एंड गुड है। calcium nitrate की कम से कम आठ से दस गोलियां लेकर के और इसमें आप डालेंगे वर्मी कंपोस्ट। पानी उतना ही लेना है, दो चम्मच वर्मी कंपोस्ट ले लीजिए और ये calcium nitrate इसे घोल दीजिए और इंस्टेंटली अपने पौधे की जितनी रिक्वायरमेंट है उतनी आप दे सकते हैं। या फिर ये कर सकते हैं कि ये जो calcium nitrate की गोलियां हैं ये डायरेक्टली आप सॉइल में डाल करके ऊपर से पानी डाल सकते हैं, तब भी ये उतना ही अच्छा काम करेगा। ये जो calcium nitrate है ये मोगरे के लिए बहुत ही बढ़िया खाद है, ये मरते हुए पौधों को भी जिंदा कर सकता है। देखिए कुछ इस तरीके से डाला और इसे ढक दिया, या फिर पानी में डाल दीजिए। आधा चम्मच के करीब लिया है मैंने अपने तीन गमलों के लिए।
फिर उसमें आपको चूना डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि ये दो, दोनों कैल्शियम के ही स्रोत हैं। आप चाहें तो यूज्ड टी लीफ इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे पौधे लश ग्रीन तो होते ही हैं, पत्तियाँ जलती नहीं हैं और फूलों की संख्या भी बढ़ जाती है। अब ये जो मिश्रण आपने बनाया है, इसे आप कम से कम ओवरनाइट सोक करके छोड़ेंगे। ओवरनाइट नहीं रखेंगे तो आप चार पाँच घंटे तो ज़रूर रखेंगे सभी को डिल्यूट होने के लिए। अब आप जब भी कट करेंगे अपने पौधे को, जब भी काटेंगे, उसके बाद फर्टिलाइज़र देना ज़रूरी है, इसलिए क्योंकि मोगरा एक हैवी फीडर होता है। कहने का मतलब है फ्लावरिंग तो तब भी होगी सीज़न में, आप नहीं भी खाद देंगे तो, लेकिन ज़्यादा फूल लेने के लिए आपको एक अच्छी मात्रा में पोषण देना होगा। पहले पौधे की गुड़ाई ज़रूर कीजिए, जब कभी खाद देना है तो ये इंपॉर्टेंट वर्क है आपके लिए कि गुड़ाई कीजिए। अब ये जो उपले या कंडे हमने डाले थे, इसे आप ऐसे ही निकाल करके रख लीजिए। इसे आप दोबारा तीसरी बार, चौथी बार यूज़ कर सकते हैं। और अब ये बनकर रेडी हो गया है। अब आप हाफ पानी ले लेंगे नॉर्मल वाटर और उसमें हाफ ये मिला लेंगे और जितनी आपके पौधे की रिक्वायरमेंट है, जितनी गमले की ज़रूरत है, जितने में बहुत अच्छे से जैसे हम वाटरिंग करते हैं उस तरीके से तर हो जाए, उतना आप दे दीजिए। देखिए हाफ पानी में हाफ मैंने मिला लिया। अब इसे रिपीट कब करना है, फिफ्टीन डेज़ के बाद रिपीट करेंगे। हर कटिंग के बाद एक अच्छा फर्टिलाइज़र आपके मोगरा को चाहिए होगा। मोगरे की जो लाइफ होती है पौधे की आठ नौ साल से भी ज़्यादा होती है, तो अच्छे से केयर करेंगे तो छोटे-छोटे कंटेनर में मोगरा बहुत अच्छे से चलता रहता है। इस मोगरे को आप पूरे दिन के सनलाइट में रख सकते हैं, पानी दोनों टाइम दे सकते हैं, छोटे बड़े हर तरह के कंटेनर में इसे लगा सकते हैं। इस तरीके से मरते हुए मोगरे के पौधे को भी बचाया जा सकता है। मैंने कोशिश किया है जो जानकारी मेरे पास है शेयर करने की, यदि फिर भी आपके पास कोई क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए, जितनी जल्दी हो सकता है मैं आंसर देने की कोशिश करूँगी। मुझे उम्मीद है मोगरे से रिलेटेड ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। जानकारी अच्छी लगती है तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और इस वीडियो को आप फेसबुक पर भी देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। धन्यवाद।